नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम class 7 history chapter 3 की बात करेंगे, दिल्ली सुल्तान्स की हम जो यहाँ पे बात करेंगे। सो, दिल्ली सुल्तान्स में हम जाए सबसे पहले यहाँ पे जो है तोमर वंश की बात करेंगे, ठीक है, चौहान वंश की बात करेंगे एंड कुछ जो आपके जो तुर्क जो वंश के जो डायनेस्टी के जो लोग थे उनके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो आज हमारा ये चैप्टर 3 है। हमने जो कल आ, कुछ जो आपके Medieval History से रिलेटेड जो कुछ शासक थे, चोलास के शासक थे, राष्ट्रकूटा के शासक थे, उसके बारे में बात किया है। तो देखिए यूपीएससी का क्वेश्चन था इस बार कि जो नागाभट्टा है, नागाभट्टा है वो किस वंश का शासक रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन के अंदर दीजिए, कमेंट सेक्शन के अंदर जो इसका आंसर दीजिए कि नागाभट्टा जो कौन सी जो डायनेस्टी का शासक रहा है। अगर आप Naib Tehsildar एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ से आप डाउन ज्वाइन कर सकते हैं। 24 टेस्ट आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर, कर लीजिए, उस वहाँ पे भी आपको जो है हर एक नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, जो भी अपडेट होती है वहाँ पे आपको मिल जाती है। वीडियो के लिंक जो है आपको वहाँ पे मिल जाते हैं, कोई भी अपडेट होती है वहाँ पे आपको मिल जाती है, तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए मॉडर्न हिस्ट्री के नोट्स अगर आपको चाहिए, इंडिया जी के प्लस एच पी जी के वन लाइनर अगर नोट्स आपको चाहिए और महात्मा गांधी के प्रिंसिपल्स के नोट्स आपको अगर चाहिए तो आपको जो है shubham gk trick एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, तो वहाँ पे स्टोर सेक्शन के अंदर जो है आपको ये सब मिल जाएगा, ठीक है। तो आज चलते हैं हम दिल्ली सल्तनत चैप्टर के सुल्तान के बारे में जो है हम यहाँ पे चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए आपने पिछले चैप्टर में पढ़ा कि कावेरी डेल्टा के आसपास जो है काफ़ी बड़े जो है वो साम्राज्य डेवलप हो रहे थे, जैसे आपका जो है चोलास जो है वहाँ पे डेवलप हो रहे थे, ठीक है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पे देखने को मिलता है कि यमुना के किनारे, यमुना डेल्टा के किनारे, यमुना के किनारे भी जो काफ़ी बड़ी जो सल्तनत डेवलप हो रही थी, जिसको हमने क्या नाम दिया, दिल्ली सल्तनत जो है नाम यहाँ पे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे कि देखो यहाँ पे याद रखना है जो दिल्ली है, दिल्ली है वो फर्स्ट कैपिटल बनी थी किसकी, किंगडम की फर्स्ट कैपिटल बनी थी किस किंगडम की, वो याद रखना है तोमर डायनेस्टी की जो वो फर्स्ट कैपिटल जो यहाँ पे बनी थी, इसको आपने याद रखना है। उसके बाद जो तोमर डायनेस्टी को जो किसने हराया था, आपका ट्वेल्थ सेंचुरी में चौहान्स ने हराया था। किसने, चौहान्स ने। और चौहान्स जो कौन हराता है, चौहान्स कौन हराता है, मोहम्मद गौरी जो है इनको हराता है। उसके बाद मोहम्मद गौरी के जो आपके गुलाम थे आगे, उन्होंने जो है दिल्ली सल्तनत पर राज किया। जैसे आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, इन्होंने जो है दिल्ली सल्तनत पे जो है राज किया, ठीक है। खिलजीज वगैरह, तो ये सब आपके जो है यहाँ पे दिल्ली सल्तनत पे जो है राज करते थे, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखो दिल्ली के आसपास के जो लोग थे वो जनरली जैना मर्चेंट थे। क्या कौन थे वो? जैना मर्चेंट थे, ठीक है। और उनके जो कॉमर्शियल सेंटर वहाँ पे आपको देखने को मिलता है दिल्ली की सल्तनत के आसपास, ठीक है, याद रखना है। और याद रखो कि कॉइन्स वहां पे मिंट हुआ हुआ करते थे, कॉइन्स मिंट हुआ करते थे, जिनको हम क्या बोलते थे? दहलीवाल बोलते थे। क्या बोलते थे? दहलीवाल जो है वो बोलते थे, याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ कि सबसे पहले तो आपका जो दिल्ली सल्तनत पे जो राजपूतों का राज हुआ, जिसमें से तोमर आए, ठीक है, तोमर। और इसमें अनंगपाल आपको एक फेमस जो राजपूत है वो राज करते देखने को मिलता है 1130 से 1145 के आसपास, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद चौहान आए, ये भी राजपूत थे, और पृथ्वीराज चौहान आपको राज करते हुए देखने को मिलता है दिल्ली सल्तनत के ऊपर, सल्तनत के ऊपर 1175 से 1192 में। मैंने आपको बताया था कि दो युद्ध हुए थे, तराइन का फर्स्ट युद्ध, तराइन का सेकंड युद्ध। अगर आपने इसके बारे में नहीं जो है पढ़ा है तो आप पिछला लेक्चर देखिए मेरा क्लास सेवन्थ का, सेवन्थ जो आपका सेवन्थ का जो है सेकंड जो चैप्टर है वो आप देखिए अच्छे से। मैंने आपको वहाँ पे जो है इस इन दोनों युद्ध के बारे में अच्छे से समझाया है। आप सर्च कर सकते हैं class seventh history chapter second by Shubham GK trick, Shubham GK trick आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए चौहान वंश का भी जो राज शासक रहा है, शासन रहे दिल्ली पर। उसके बाद याद रखो तुर्किश आ गए थे। कौन आ गए थे? तुर्किश आ गए थे, तुर्किश रूलर्स 1206 से 1290 तक इन्होंने रूल किया, जिसमें आपका पहला कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक याद रखेंगे 1206 से 1210 के बीच में। ये वही कुतुबुद्दीन ऐबक है जिसने जाओ कुतुब मीनार बनवानी स्टार्ट की थी, याद रखना है। दूसरा याद रखिए, इसके बाद शमशुद्दीन इल्तुतमिश, इल्तुतमिश ये वही इल्तुतमिश है जो कि जिसने जो है कुतुब मीनार जाओ कंप्लीट करवाई थी, कंस्ट्रक्शन जाओ कंप्लीट जाओ करवाया था। उसके बाद देखिए रजिया सुल्तान, रजिया सुल्तान ये पहली फर्स्ट फीमेल शासक थी ये, ठीक है, फर्स्ट फीमेल जो है आपकी ये किंग थी ये, याद रखना है। उसके बाद रजिया सुल्तान के बाद जाओ ग्यासुद्दीन बलबन आ गया था, ठीक है, ग्यासुद्दीन बलबन बारह सौ छियासठ से लेकर बारह सौ सतासी तक जो है इसका राज रहा है। तो काफी लंबा पीरियड जो है बलबन का यहाँ पे देखने को आपको मिलता है, ठीक है। तो ये आपका जाओ गुलाम वंश के जो है आपके रूलर्स थे। उसके बाद आपको देखने को मिलता है खलजी वंश, खलजी डायनेस्टी।
ठीक है, ये आपको याद रखना है। आप देखिए खिलजी वंश में जलालुद्दीन जो संस्थापक करता है, खिलजी संस्थापक है खिलजी वंश का। उसके बाद याद रखना है बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे तक के राज करता है। उसके बाद याद रखो अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी ये आता है, इसका जो है वो बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक जो है इसका राज रहता है, इतना याद रखिए। फिर आती है आपकी Tughlaq dynasty, Tughlaq dynasty, Tughlaq dynasty याद रखेंगे। तुगलक डायनेस्टी का कार्यकाल जो है वो तीन तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक रहता है। फर्स्ट उसमें जो है कौन सा तुगलक आता है, गयासुद्दीन तुगलक जो आपका तुगलक डायनेस्टी की जो है वो नींव रखता है, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक तेरह सौ बीस से तेरह सौ चौबीस तक ये जो है शासक करता है। उसके बाद आपका जो मोहम्मद बिन तुगलक आता है, बिन तुगलक आता है। तो याद रखो तेरह सौ चौबीस से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक उसका जो है शासक रहा। उसके बाद याद रखो फिरोज शाह तुगलक आता है, ठीक है, और इसका शासक शासन शासन जो है वो तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अठासी तक रहता है। याद रखो हिमाचल प्रदेश पे आक्रमण कर कब किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, तेरह सौ सैंतीस में। और याद रखो फिरोज शाह तुगलक ने कब किया था हिमाचल प्रदेश पर आक्रमण, तेरह सौ पैंसठ में। और ज्वालामुखी मंदिर से ये तेरह सौ बुक्स जो है वो आपके करीब करीब फारसी में अनुवाद कराने ले गया लिया गया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और याद रखो सैयद डायनेस्टी आती है, कौन सी डायनेस्टी आती है, सैयद डायनेस्टी आती है। तो यहाँ पे याद रखना है सैयद डायनेस्टी का जो कार्यकाल था चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यावन तक, और इसका फेमस जो लीडर था वो था आपका खिज्र खां, खिज्र हाँ, चौदह सौ चौदह से लेकर जाओ चौदह सौ इक्कीस तक इसका राज रहता है। उसके बाद याद रखो लोधी डायनेस्टी आती है, ठीक है, लोधी डायनेस्टी, इसमें जो आपको बहलोल लोधी एक फेमस जो रूलर देखने को मिलता है, चौदह सौ इक्यावन से लेकर चौदह सौ नवासी तक ये राज करता है। उसके बाद याद रखो आपका सिकंदर लोधी, सिकंदर लोधी भी इसका फेमस जो रूलर रहता है। तो इस चीज इन चीजों को आपने याद रखना है, रूलर्स आपको याद आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो ये दिल्ली जो है वास्ट एरिया था जिसके ऊपर जो है काफी लोगों ने राज किया। और यहाँ पे याद रखो, देखिए सबसे पहले तो याद रखो दिल्ली सुल्तान के बारे में जो कुछ इंस्क्रिप्शंस में लिखा गया है, कुछ इंस्क्रिप्शंस में लिखा गया है जिसको हिस्टोरियंस ने पढ़ा हुआ है, कॉइन्स में लिखा गया है, और आर्किटेक्चर उनकी तरफ से जो है प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है, उसमें लिखा गया है। तो यहाँ पे आर्किटेक्चर में, इंस्क्रिप्शंस में आपको लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है, ठीक है, लॉट ऑफ हिस्ट्री आपको देखने को मिलती है, ठीक है, याद रखना है। और उनको क्या बोलते थे, तारीख बोलते थे, क्या बोलते थे, तारीख, या फिर जाओ तारीख बोलते थे, क्या बोलते थे, तारीख बोलते थे। तारीख वैसे हम जो है यहाँ पे डेट को ही बोलते हैं, लेकिन पर्शियन वर्ड है एक तरह से ये तारीख और तारीख, जिसमें जाओ जो उस समय के जो दिल्ली सुल्तान होते थे उनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में लिखा जाता था, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अब याद रखो फोर स्टेजेस है, four stages of making manuscript. Manuscript को जो है हम फोर स्टेजेस के थ्रू जो है बनाते हैं। सबसे पहले देखो पेपर को प्रिपेयर करना, पहला स्टेज। दूसरा याद रखो टेक्स्ट को लिखना, दूसरा स्टेज। तीसरा याद रखो मेल्ट करके किसको, गोल्ड को मेल्ट करके उससे भाग जो आपके बड़े वर्ड्स हैं उनको हाईलाइट करना, इंपॉर्टेंट वर्ड्स है उसको हाईलाइट करना, ठीक है। और उसके बाद जाओ प्रिपेयर करना बाइंडिंग को, प्रिपेयरिंग द बाइंडिंग. तो याद रखो मैन्युस्क्रिप्ट्स को लिखने के लिए जाओ चार स्टेप्स यहाँ पे दिए हुए हैं, फोर स्टेप्स यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। अब याद रखो जो ऑथर होते थे तारीख के या तारीख के ऑथर हुआ करते थे, ठीक है, जनरली वो लर्न मैन होते थे, वो सेक्रेटरीज वगैरह होते थे और एडमिनिस्ट्रेटर वगैरह होते थे, ये आपको याद रखना है। और पोएट्स वगैरह होते थे एंड कोर्टियर्स वगैरह जो होते थे, कोर्ट वगैरह में रहते थे, ठीक है, याद रखना है। तो वो आपके जो ऑथर जो है, ये लोग जो है आपके बड़े बड़े लोग, वो एडवाइस करते थे रूलर्स को, एडवाइस करते थे रूलर्स को किसके बिहाफ पे, गवर्नेंस के बिहाफ पे, ठीक है। और आपका जो जस किस तरह से रूल चलाया जाए उनको एम्फेसाइज किया जाता था, याद रखना है, ठीक है। अब याद रखो फख्र ए मुदाबिर एक बुक बुक आई थी उस समय, थर्टीन सेंचुरी की बुक है, थर्टीन सेंचुरी की बुक है फख्र ए मुदाबिर, ये आपको याद रखना है। तो किंग जो है वो इसके मुताबिक किंग जो है वो विदाउट शोल्डर जो है कहीं भी नहीं रहता था, विदाउट शोल्डर जो है नहीं कहीं कहीं भी नहीं रहता था, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे जो सोल्जर्स हैं वो विदाउट सैलरी जो है वो नहीं रहते थे, वो उनको सैलरी जो है वो दी जाती थी, याद रखना है। और सैलरीज कहाँ से आती थी, वो आपका रिवेन्यू जो कलेक्ट होता था, रिवेन्यू जो कलेक्ट होता था उससे जो है वो सैलरीज आती थी, ठीक है। और ये जो पीजेंट्स होते थे वो वो रिवेन्यू जो देते थे, टैक्स के फॉर्मेट में जाओ वो जो पीजेंट्स है वो रिवेन्यू जो देते थे। पर पीजेंट्स जो तभी रिवेन्यू देते थे जब वो हैप्पी होते थे, ठीक है, यानी कि उनके पास जब रिवेन्यू देने के लिए जब पैसे होते थे, ठीक है। तो ऑनेस्ट गवर्नेंस चलती थी उसमें उसमें और जस्टिस को जो है प्रमोट यहाँ पे जो किया जाता अकॉर्डिंग टू किंग, ये फखरे मुदाबिर बुक, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब देखिए आपको कुछ एडिशनल डिटेल्स माइंड में रखनी है, ठीक है। जो आपके ऑथर्स होते थे तारीख के, जो आपके जो तारीख के ऑथर्स होते थे वो दिल्ली जो सल्तनत थी उसके आपका जो या दिल्ली सिटी सिटीज के आसपास जो रहते थे, याद रखना है, ठीक है, याद रखना है। और वो हार्डली इन विलेजेस में रहते थे मैक्सिमम दिल्ली सल्तनत के आसपास, ठीक है।
तो एक याद रखो, हिस्ट्रीज लिखने पर जो आपका दिल्ली सुल्तान के बारे में लिखने के ऊपर जो है इनको रिवॉर्ड जो है किया जाता था, हाई रिवॉर्ड जो है किया जाता था। तीसरा याद रखना है, ठीक है, एक चीज याद रखना है कि यहाँ पे ये ऑथर जो है एक तरह से एडवाइस करते थे रूलर्स को, एडवाइस करते थे रूलर्स को, ठीक है, क्यों? ताकि वो अपने नीड को प्रिजर्व कर सके, अपने आइडियल और ये सोशल ऑर्डर को जो है वो प्रिजर्व कर सके। उनको क्या बोला गया है? बर्थ राइट बोला गया है, ठीक है, बर्थ राइट बोला गया है। और यहाँ पे याद रखो जेंडर डिस्टिंक्शंस, जेंडर डिस्टिंक्शन डिस्टिंक्शंस के बारे में बोला गया है। तो जेंडर डिस्टिंक्शंस क्या है? Social and biological differences between women and man. Differences are used to argue that men are superior to women. Gender distinctions यहाँ पे देखने को मिल रही थी। रजिया को क्यों हटाया गया था? क्योंकि वहां पे जेंडर डिस्टिंक्शन देखने को मिल रही थी दिल्ली सल्तनत के अंदर। तो यहाँ पे मैन को सुपीरियर माना गया है वुमेन से, इस टाइम पे भी जो है मैन को जो है सुपीरियर माना गया है वुमेन से, याद रखना है। अब याद रखो 1236 के आसपास जाओ इल्तुतमिश की जो डॉटर है, डॉटर है रजिया, वो दिल्ली की सल्तनत की जाओ गद्दी पर बैठती है। और मिनहाज ए सिराज, जो सिराज की जो बुक थी मिनहाज ए सिराज, उसमें बोला गया है कि वो अपने जितने भी ब्रदर्स थे, चाहे वो बड़े हो चाहे छोटे हो, वो उनसे जो काफी जो हाईली क्वालिफाइड थी, ठीक है, हाईली क्वालिफाइड थी। तो यही कारण था कि उसको जो शासक बनाया गया, ठीक है। बट जो आपके जो यहाँ पे जेंडर डिस्टिंक्शन देखने को मिली थी, जो आपके लोग थे वहां के, वो उससे खुश नहीं थे। एट लास्ट उसको मरवा दिया जा, जाता है बलबन द्वारा, बल बलबन द्वारा जो है, और बलबन की जो है डायनेस्टी स्टार्ट होती है, ठीक है। और 1240 के आसपास जो है इसकी मृत हत्या कर दी जाती है मारकर रजिया की द्वारा, रजिया, रजिया की, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो मिनहाज ए सिराज मैंने आपको बुक बताई थी पिछली बार भी, पिछले चैप्टर में भी, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है जिसमें जो है रजिया के बारे में थोड़ा बहुत जो है लिखा गया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। सिंपल सी बात है, इसमें यह बोला गया है कि मैन को हमेशा जो है सुपीरियर माना गया है वुमेन से, ठीक है, अकॉर्डिंग टू दैट पीरियड, ये आपको याद रखना है, ठीक है, कि ये गॉड का जो है सोशल आइडिया क्रिएट किया गया है कि मैन जो है हमेशा सुपीरियर है फीमेल से, ठीक है, याद रखना है। और एक और चीज आपको याद रखनी है, रजे तो छोड़िए, रजिया सुल्तान तो जो है बाद की बात है, लेकिन उससे पहले जो आपने क्वीन रुद्रमा देवी देखी होगी, रुद्रमा देवी आपने मूवी भी देखी होगी, तो उसमें जाओ जो ये क्वीन क्वीन रुद्रमा देवी है काकतीय वंश की है, काकतीय डायनेस्टी की थी, और ये एज अ मेल जो अपनी डायनेस्टी पर राज कर रही थी, ठीक है। उसके बाद पहले आपने ये देखा होगा कि एक कश्मीर की रानी थी, कश्मीर की रानी थी जिसका नाम है दीदा, दीदा जिसको जो है प्यार से लोग दीदी बुलाते थे। तो वो भी जो है अपनी जो है डायनेस्टी जो है डायनेस्टी जो चला रही थी एज अ एल्डर सिस्टर जिसको बोलते हैं, ठीक है, याद रखना है। तो 1980 से 1003 तक जो इसका राज रहा है दीदा का कश्मीर के ऊपर। और रुद्रमा देवी का याद रखना बारह सौ बासठ से बारह सौ नवासी तक जो इसका राज रहा है, याद रखना है। तो ये रजिया सुल्तान के टाइम पीरियड की ही थी। अब यहाँ पे देखो कि आपको यहाँ पे देखिए किस तरह से जो एक्सपेंशन होता है अर्ली थर्टीन सेंचुरी में, अर्ली थर्टीन सेंचुरी में, ठीक है। आ, देखो यहाँ पे क्या होता था कि दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली सुल्तान के आसपास या दिल्ली सिटी के आसपास जाओ फोर्टिफाई फोर्टिफिकेशन होने लगी थी, फोर्टिफाइड होने लगे थे, फोर्टिफाइड टाउन्स होने लगे थे और उसको गैरिसन द्वारा जो ऑक्यूपाई जो किया जा रहा था। यानी कि मतलब एक तरह से गैरिसन क्या है कि आर्म्ड आर्मी द्वारा जो उसको ऑक्यूपाई जो किया जा रहा था, ठीक है। अब सिंपल याद रखना है तो देखिए हिंटरलैंड की यहाँ पे बात हुई है, हिंटरलैंड की बात हुई है, ठीक है। देखिए हिंटरलैंड क्या है, the land adjacent to a city और port that supply it with goods and services. ऐसा लैंड जो कि सिटी के अंदर है जहां से जो कोई ना कोई जो जो गुड्स हैं वो सप्लाई किया जा सके, उसको हिंटरलैंड बोला गया है। और यहाँ पे बोला गया है गैरिसन टाउन डेवलप होने लगे, गैरिसन टाउन जो है डेवलप होने लगे, यानी कि फोर्टिफाइड सेटलमेंट जो है स्टार्ट होने लगी और वहां पे फोर्टिफाइड सेटलमेंट में आर्मी जो है रिक्रूट होनी स्टार्ट हो गई, सोल्जर्स को रखना स्टार्ट हो गया। तो सिंपल सी बात है, जितने भी आपके दिल्ली सल्तनत के आसपास के इलाके थे वो फोर्टिफाइड होने लग गए थे और हिंटरलैंड बोलने लग गए थे उनको, क्योंकि वहां पे जो स्पेशल गुड्स जो रखे जा रहे थे और वहां पे मंगवाए भी जा रहे थे पोर्ट्स के थ्रू, ठीक है। और गैरिसन वहां पे जो है डेवलप हो गया था, इसको भी आपने याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। देखो गैरिसन डेवलपमेंट क्यों हो रही थी, देखिए कभी भी आपका रिबेलियन हो सकता था, विद्रोह हो सकता था। अब याद रखिए दिल्ली सुल्तान जो है आसपास के इलाकों तो, को तो जो है ध्यान रख सकता रख सकता था, लेकिन जो दूर दराज के इलाके होते थे जैसे बंगाल हुआ करता था, वहां के जो वहां पे जो अगर किसी बड़े अफसर को अपॉइंट कर दिया तो कभी भी जो दिल्ली दिल्ली सल्तनत के ऊपर जो राजा के ऊपर अटैक कर सकता था। तो इसलिए जो वहां पे राजा ही जो मैक्सिमम जो किंग होता था वही जो कंट्रोल रखता था, लेकिन फिर भी वो अच्छे से कंट्रोल वहां पे नहीं रख पाता था, ठीक है। अगर वहां पे कोई आर्मी वाला अपना अपॉइंट कर दिया जाता तो कभी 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 जाओ आपका आर्मी वाला भी जाओ पावरफुल हो सकता था और वो भी जाओ एक तरह से रिवोल्ट वहां पे जाओ कर सकता था दिल्ली सुल्तान के खिलाफ, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अब याद रखना है जो दिल्ली की अथॉरिटी थी वो चैलेंज की गई मंगोल इन्वेजन इन्वेजन के बाद, मंगोल इन्वेजन के बाद, ठीक है, फ्रॉम अफगानिस्तान। जो मंगोल थे उन्होंने जो आपके अफगानिस्तान से जो आपका आ, इंडिया में एंटर किया था, ठीक है, ठीक है। और वो सुल्तान की जो है वीकनेसेस के बारे में जो देख रहे थे कि सुल्तान की कहाँ कहाँ वीकनेसेस है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे ये याद रखो, ग्यासुद्दीन बलबन और अलाउद्दीन खिलजी जो फर्दर एक्सपेंशन करते हैं, अलाउद्दीन खिलजी जाओ फर्दर एक्सपेंशन जाओ करते हैं, and Muhammad bin Tughlaq also further further expansion करते हैं अपने साम्राज्य की, ठीक है, याद रखना है। अब देखो फर्स्ट सेट जो कैंपेन था उनका वो इंटरनल फ्रंटियर पे था, इंटरनल फ्रंटियर पे था, ठीक है। तो याद रखो आ, उसका एम क्या था कि हिंटरलैंड्स को डेवलप करना, ठीक है, ताकि जाओ समय समय पर गुड्स मंगवाया जाए, और गैरिसन टाउन्स को डेवलप करना, गैरिसन टाउन्स को डेवलप करना, ताकि जो अपने साम्राज्य को, अपनी सल्तनत को सुरक्षित रखा जाए, ठीक है। अब देखो जिस समय ये कैंपेन चलते थे तो उस समय फॉरेस्ट को जो क्लियर किया जाता था, जो गंगा यमुना दोआब था उस समय जो उसको क्लियर किया गया, ठीक है, ठीक है। और जो हंटर गैदरर्स थे, जो हंटर गैदरर्स थे जो उस गंगा यमुना दोआब के आसपास रह रहे थे, उनको वहां से एक्सपेल कर दिया गया, उनके जो हैबिटेट से वहां से उनको जो एक्सपेल जो कर दिया गया, ठीक है। अब ये जो लैंड था वो पीजेंट्स को दिया गया, किसको दिया गया? पीजेंट्स को दिया गया, ताकि वो एग्रीकल्चरल को जो है एग्रीकल्चर को जो है एनकरेज करे, ठीक है, याद रखना है। और याद रखो उस इलाकों में, उन इलाकों में जाओ न्यू फोर्ट्रेसेस जो बनाए गए, क्या बनाए गए? न्यू फोर्ट्रेसेस जो बनाए गए, गैरिसन टाउन्स जो यहाँ पे बनाए गए। देखिए ध्यान से सुनिएगा अच्छे से, मैं आपको हर एक स्टोरी सुना रहा हूँ। और टाउन्स जो बनाए गए ताकि जो यहाँ पे ट्रेड रूट्स जो है उनको प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। मान लो ये ट्रेड रूट है आपका, ये क्या है? ट्रेड रूट है, ठीक है। तो इस ट्रेड रूट के आस पास के इलाके पे जाओ आर्मी जाओ रिक्रूट कर दी और उनके लिए जो फोर्टिफाइड जो गैरिसन जो यहाँ पे बनाए बना दिए, ताकि कभी भी जाओ कोई मदद की जरूरत हो, कोई भी जाओ ट्रेड रूट को रोक रहा हो तो उसको जाओ प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है, ठीक है। ओरिजिनल ट्रेड को जो यहाँ पे प्रमोट किया जा सके, ये भी बोला गया है, इसको याद रखना है। अब यहाँ पे देखिए सेकंड क्या होता है, एक्सटर्नल जो आपका फ्रंटियर है उसके ऊपर एक्सपेंशन होता है, एक्सटर्नल फ्रंटियर पे जाओ आपका एक्सपेंशन जाओ होता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मिलिट्री एक तरह से एक्सपेडिशन होता है, ठीक है, साउदर्न इंडिया में। तो सिंपल सी बात है, याद रखना है अलाउद्दीन खिलजी के समय पे, अलाउद्दीन खिलजी के समय पे साउदर्न एक्सपेंशन आपको देखने को मिलता है, और मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे जो आपको साउदर्न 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 जो इंडिया है उसमें एक्सपेंशन देखने को मिलता है, ठीक है। देखो कैंपेन्स में सल्तनत के साथ आर्मी भी होती थी, ठीक है, और आर्मीज जो है वो कैप्चर करती थी एलिफेंट्स को, आर्मीज जो है कैप्चर करती थी एलिफेंट्स को, हॉर्सेस को एंड स्लेव्स को, ठीक है, और उनसे जाओ प्रीशियस मेटल्स जो लेती थी, वहां से जाओ जहां पे वो रहते थे वो वहां से जाओ प्रीशियस मेटल्स जो लेती थी, ठीक है। जब तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक का ऋण था, समय था, ठीक है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, करीब करीब डेढ़ सौ साल तक याद रखो कि जो दिल्ली आर्मी थी, दिल्ली सल्तनत की जो आर्मी थी वो जो है वो सब कॉन्टिनेंट पर, जो सब कॉन्टिनेंट है, जो लार्ज पार्ट है सब कॉन्टिनेंट का, उसके ऊपर जो एक तरह से मार्च कर रही थी, ठीक है, इसको याद रखना है। अब देखो जो दिल्ली सल्तनत है वो कलेक्ट करते थे टैक्सेस को, कलेक्ट करते थे टैक्सेस को पीजेंट से, पीजेंट से, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो सिंपल सी बात यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है कि देखिए दिल्ली कहाँ पर है, दिल्ली आपकी इंडिया की कैपिटल है, तो वहां से देखो बारह सौ निन्यानवे में आपका जो गुजरात के ऊपर जो कैप्चर होता है। उसके बाद याद रखो तेरह सौ एक में जो रणथंबोर है उसके ऊपर जो कैप्चर होता है दिल्ली सल्तनत से। उसके बाद याद रखो तेरह सौ दो और तेरह सौ तीन में याद रखो कि वारंगल के ऊपर जो कैप्चर होता है। उसी के बाद याद रखो तेरह सौ तीन में आपका जो चित्तौड़ के ऊपर जो कैप्चर होता है। उसके बाद याद रखो तेरह सौ पाँच में आपका जो मांधी, मांडू या फिर जो आपका देवागिरी पे जाओ कैप्चर जाओ देखने को मिलता है। उसके बाद याद रखो देवागिरी के बाद तेरह सौ ग्यारह में आपका जो कैप्चर देखने को मिलता है दोबारा से वारंगल के ऊपर। और याद रखो काकतीय डायनेस्टी के ऊपर भी कैप्चर देखने को मिलता है। फिर आपको याद रखना है तेरह सौ दस से तेरह सौ ग्यारह में आपको जो कैप्चर देखने को मिलता है द्वारा समुद्रा के ऊपर, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और तेरह सौ ग्यारह में ही आपको कैप्चर देखने को मिलता है थंजावुर के ऊपर। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि दिल्ली सल्तनत ने जो कितना जाओ कैप्चर किया है, कैसे साउदर्न इंडिया पे जाओ यहाँ पे उन्होंने अपना साम्राज्य जो बढ़ाया है, कि उन्होंने एक्सपेंशन कैसे किया है, कैंपेन्स कैसे लड़े हैं। अब यहाँ पे याद रखना है कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क्यू दिल्ली सल्तनत के आसपास जो है टाइम पीरियड के आसपास जो है बनी हुई है, ठीक है। और मीनारेट मीनार मीनारों से जो ढकी हुई जो कुव्वत इस्लाम मॉस्क्यू है ये ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास जो है बनी हुई है, ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास जो बनी हुई है। इसका मतलब ये है या तो ये जो जो गुलाम वंश है उसके द्वारा बनाई गई है, ठीक है, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के जो जब सिटी बनी थी तो उस समय ये मॉस्क्यू जो है वहां पे बनाया गया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और इसके बारे में जाओ दिल्ली दिल्ली एक कुहना में लिखा गया है, ठीक है। और एक ओल्ड सिटी जो है इसको बोला गया है दिल्ली एक कुहना, ठीक है। और याद रखो इस मॉस्क्यू को जो एनलार्ज किसने किया था, आपका इल्तुतमिश ने, ठीक है, और अलाउद्दीन खिलजी ने, ये आपको याद रखना है। और यहाँ पे याद रखना है मीनार डेवलप की गई थी दो सुल्तान द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक एंड इल्तुतमिश। और ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने मीनार जो डेवलप की थी वो कुतुब मीनार थी, ठीक है। और उसका कंस्ट्रक्शन वर्क किसने पूर्वक पूरा करवाया था, इल्तुतमिश ने जो पूरा करवाया था। अब सिंपल सी बात है, मस्जिद का कार्य क्या है, मस्जिद में कार्य क्या है कि लोग जो है, मस्जिद जो आपका एक अरेबिक वर्ड है जिसको इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं, मॉस्क्यू बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखना है कि मस्जिद एक तरह से जहाँ पे अल्लाह को जो है वो डिनोट किया जा सके, ठीक है, रेफरेंस किया जा सके, उसको जो है उनकी जो है नमाज अदा की जा सके। तो नमाज अदा करने के लिए जो मस्जिद डेवलप यहाँ पे की गई है, मुस्लिम अपनी जो प्रेयर्स को रीड कर सकता है, याद रखना है। मस्जिद ए जामी, मस्जिद ए जामी या फिर जामा मस्जिद इसको बोला गया है, जहाँ पे कोई भी जुम्मे की नमाज जो है पढ़ सकता है, ठीक है, याद रखना है। उसके बाद याद रखो एक मस्जिद डेवलप हुई थी बेगमपुरी मस्क्यू मस्जिद, बेगमपुरी मस्जिद, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे, मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे यह मस्जिद जो है डेवलप हुई थी, ठीक है, याद रखना है। जिसमें हम जो जहां पना जो आपका आ, एक तरह से सेंचुरी ऑफ द वर्ल्ड जिसको बोलते हैं उसको डिनोट करते हैं, याद रखना है।
ठीक है, अब याद रखो तो दिल्ली सल्तनत के आसपास जाओ, दिल्ली सल्तनत के आसपास जाओ, दिल्ली के सुल्तान ने काफी सारे जो मॉस्क्यू बनाई ताकि जो वहां पे मुस्लिम जो है अपनी प्रेयर्स को अदा कर सके। ठीक है, एक आपकी मौत की मस्जिद है, कौन सी मौत की मस्जिद है? जो कि सिकंदर लोदी के समय पर जो बनाई गई है। ठीक है, अब याद रखो एक और आपकी मॉस्क्यू है जमाली की, ठीक है, जमाली कमाली मॉस्क्यू है, ये आपकी 1520 ईस्वी के आसपास जो है वो डेवलप हुई है, यानी कि ये लोधी वंश के समय पर जो है डेवलप हो सकता हूं मैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब सिंपल सी बात है, क्लोजर लुक ला डालना है आपको एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, कंसोलिडेशन के ऊपर अंडर खिलजीज। अब सिंपल सी बात याद रखना है, यहाँ पे एक वर्ड बोला गया है बंदगान। बंदगान, बंदगान का मतलब क्या है? देखो कोई भी वंश का शासक है, कोई भी आपका दिल्ली सुल्तान है, वो आपका कभी भी जो अपने जो है गवर्नर्स को या चीफटेन्स को जो है आपके या बड़े बड़े लैंड ओनर्स को या एरिस्टो सॉरी एरिस्टोक्रेट्स को गवर्नर कभी अपॉइंट नहीं करता था। वो अपना ऐसे लोगों को देखता था जो उसके अपने हो। ठीक है, तो वो अपने लोगों को जो चाहे वो पढ़ा लिखा हो चाहे वो पढ़ा लिखा ना हो, वो उनको जो एज अ रिक्रूट करता था अपनी असेंबली के अंदर। ठीक है, मिलिट्री सर्विस के लिए बंदगान, जिसपे उसको विश्वास हो, उनको क्या बोला गया? बंदगान बोला गया है। ठीक है, इसको याद रखना है। अब उन मैन को जो केयरफुली जो है ट्रेन किया जाता था और पॉलिटिकल ऑफिस में जो इनको जो एक इंपॉर्टेंट जो पोस्ट दी, दी जाती थी, याद रखना है। ठीक है, और जो ये लोग थे वो टोटली डिपेंडेंट होते थे अपने मास्टर पे, अपने सुल्तान पे, और सुल्तान उनके ऊपर जो ट्रस्ट भी जाओ करता था। ठीक है, याद रखना है, सुल्तान को ये एडवाइस किया गया था। ठीक है, ठीक है, आ, देखो स्लेव्स को यहाँ पे बोला गया है, स्लेव्स को यहाँ पे बोला गया है whom one has brought up and promoted must be looked after for it needs a whole time, whole lifetime and good luck to find a worthy and experienced slave. Wise men have said that a worthy and experienced slave is better than a son. यहाँ पे सुल्तान को एडवाइस किया गया था कि आप कभी भी अपने सन को जो आप अपॉइंट मत कीजिएगा। ठीक है, आप किसी स्लेव को जाओ अपॉइंट कर लीजिएगा, क्योंकि वो जाओ किसी ना किसी जाओ पैसे के लालच में कोई ना कोई वर्क कर लेता है। ठीक है, तो इस पे स्लेव पे आप जो ट्रस्ट कर सकते हैं, लेकिन अपने आप अपने आप बेटे पर जाओ ट्रस्ट नहीं कर सकते। ठीक है, अब यहाँ पे एक और बात हुई है, क्लाइंट्स की बात हुई है। किसकी बात हुई है? क्लाइंट्स की बात हुई है। Someone who is under the protection of another are dependent on hanger on. देखो खलजीज और तुगलक जाओ बंदगान को जाओ अपने पास यूज कर रहे थे। ठीक है, याद रखना है। तो इनको हमने क्या बोला है? क्लाइंट्स बोला है। They were also they and also raised people of humble birth. देखो यहाँ पे बोला गया है कि जो बंदगान्स हैं ठीक है, तो एक तरह से वो एक हाई पॉलिटिकल पोजीशन जो है यहाँ पे थी, ठीक है, जिसपे जो किसी भी जो व्यक्ति की मदद करती थी, ठीक है, तो उनको क्या बोला गया, क्लाइंट्स बोला गया यहाँ पे, ठीक है। They were appointed as generals, इनको क्लाइंट्स को या बंदगान को जो एज अ जनरल भी अपॉइंट किया जा सकता था, ठीक है, गवर्नर्स भी जो अपॉइंट किया जा सकता था, ठीक है, याद रखना है। तो यहाँ पे ताकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को इंस्टेबिलिटी को जो ठीक किया जा सके, ठीक है, याद रखना है। और याद रखो slaves and clients were loyals to their masters, जो स्लेव्स होते या क्लाइंट्स होते थे वो लॉयल होते थे मास्टर्स पे या फिर अपने पैटर्न्स पे, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। जो न्यू सुल्तान होता था उनकी जाओ उनके पास जो अपनी एक सर्वेंट्स होते थे, न्यू सुल्तान के पास अपने जाओ सर्वेंट्स जो यहाँ पे होते थे। अब यहाँ पे याद रखो कि जैसे सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक थे, सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक थे, मैंने आपको बताया ना कि जो आपके ये तुगलक थे या खिलजी थे ये अपने जाओ लोगों को जाओ अपॉइंट करते गवर्नर्स के रूप में। तो यहाँ पे याद रखो अजीज खुमर एक व्यक्ति था, उसको वाइन डिस्टिलर था एक, ठीक है, इसको अपॉइंट किया हुआ था, ठीक है। एक आपका फिरोज हजम था, ये एक तरह से बार्बर था, नाई था, उसको अपॉइंट किया हुआ था, ठीक है। मन का तबक था एक, कुक था एक, उसको अपॉइंट किया हुआ था। और दो गार्डनर्स थे जो कि ट्रस्टेड थे मोहम्मद बिन तुगलक को, लाडा एंड पीरा, उसको जो अपॉइंट किया गया था। तो याद रखना सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक एक जो जिसको सनकी बोलते हैं ना, सनकी शासक, वो था जिसने जाओ अपने एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए जाओ जो ये जिनको कुछ भी नहीं आता था उनको अपॉइंट किया हुआ था, ठीक है। और जिनको आता था बहुत कुछ उनको अपॉइंट उसने जो नहीं किया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, इसको याद रखना है। अब याद रखो जो सुल्तान होते थे खिलजी और तुगलक मोनार्क, वो मिलिट्री कमांडर्स को जो अपॉइंट करते थे, मिलिट्री कमांडर्स को जो अपॉइंट करते थे, ठीक है, एज गवर्नर ऑफ टेरिटरी, ठीक है, एज गवर्नर ऑफ टेरिटरी, ठीक है। अब उस लैंड को क्या बोलते थे, दीज लैंड्स को क्या बोलते थे, इक्ता, और उनको संभालने वाले को क्या बोलते थे, इक्तादार बोलते थे। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये, ठीक है, याद रखना है। अब देखो मुफ्तीज की क्या ड्यूटी थी, मुफ्तीज की क्या ड्यूटी थी, ठीक है।
Was to lead military, इनकी जो ड्यूटी थी कि ये मिलिट्री को लीड करेंगे, ठीक है, कैंपेन्स को जो मिलिट्री जो कैंपेन्स होते थे उनको जो है ये लीड करेंगे और मेंटेन करेंगे लॉ एंड ऑर्डर, मेंटेन करेंगे लॉ एंड ऑर्डर को ये मेंटेन करेंगे, ठीक है, अपने इलाके में इक्ताज में, ठीक है, अपने इलाके में अपने इक्ताज में। तो याद रखना है मिलिट्री कमांडर को यहाँ पे मुख्तीज बोला गया एक तरह से, ठीक है, ठीक है। देखो in exchange for their military services Muqtis collected revenue, Muqtis जो ऑल्सो कलेक्ट रिवेन्यू, ये कलेक्ट करते थे रिवेन्यू को भी, इसको भी आपने याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे याद रखना है अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी और तुगलक, इनके जो है दरबार में आपको जो अकाउंटेंट्स देखने को मिलते थे, अकाउंटेंट्स आपको देखने को यहाँ पे मिलते थे, ठीक है, ताकि जो वो रिवेन्यू को जो चेक कर सके, रिवेन्यू जो कलेक्ट हुआ है उसको चेक कर सके, याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। जो आपका टैक्सेस होते थे वो लेवी टैक्सेस नहीं लेते थे, लिए, लिए जाते थे, लिए जाते थे, लेवी टैक्सेस लिए, लिए जाते थे, डायरेक्ट जो कम जो रिवेन्यू टैक्स है उसको जो लिया जाता था, याद रखना है। तो उनको जो एडमिनिस्ट्रेट करने वाले कौन होते थे टैक्सेस को, वो आपके अकाउंटेंट्स होते थे। कौन होते थे? अकाउंटेंट्स जो होते थे, ठीक है, याद रखना है। अब सिंपल सी बात याद रखना है कि याद रखो इनके समय पे आपको याद रखना है कि तीन टाइप के टैक्सेस थे। कितने टाइप के टैक्सेस थे? तीन टाइप के। एक था खरज, जो कि कल्टीवेशन के ऊपर लिया जाता था, कल्टीवेशन के ऊपर जाओ लिया जाता था। दूसरा याद रखो कैटल के ऊपर जो है एक टैक्स लिया जा रहा है। तीसरा जाओ हाउसेस के ऊपर जो टैक्सेस लिए जा रहे हैं। तो तीन टाइप के टैक्सेस यहाँ पे लिए जा रहे थे। खरज था जो कल्टीवेशन के ऊपर लिया जा रहा था कि 50% जो प्रेजेंट प्रोड्यूस करेगा वो टैक्स के रूप में जाओ देगा, ठीक है, याद रखना है। तीन तरह के टैक्सेस जो है इनके समय पे जाओ लिए जा रहे थे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब सिंपल सी बात यहाँ पे याद रखो कि गैंगेटिक प्लेन जो आपका फॉरेस्ट एरिया था वहां पे जाओ पेनिट्रेट कर रहे थे आपके सुल्तान की फोर्सेस, लेकिन वहां पे जाओ इतना जाओ डिफिकल्ट था पेनिट्रेट करना कि जाओ वहां से वापस जाना पड़ता था कभी एक बार सुल्तान को, ठीक है। और बंगाल तक तो बहुत दूर की बात है क्योंकि दूर का इलाका है, एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से नहीं हो पाता है, आर्मी जाओ अच्छे से नहीं कर पाती है कंट्रोल वहाँ पे। तो यहाँ पे याद रखो इब्न बतूता, इब्न बतूता एक राइटर था, मोरक्को का मोरक्को का राइटर था ये, तो वो फोर्टीन सेंचुरी में जो एज अ ट्रैवलर यहाँ पे आया था, ठीक है, इब्न बतूता। तो यहाँ पे बोला गया है कि फोर्टिफाइड किया गया था आपका माउंटेन्स के ऊपर, और जो भी दिल्ली का सल्तनत का इलाका था उसको भी फोर्टिफिकेशन यहाँ पे जो की गई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे इतना आपको याद रखना है, इसके बारे में ये बोला गया है। आप याद रखो चंगेज खान आता है, चंगेज खान आता है मंगोल शासक, कहाँ पे आता है वो? वो इन्वेड करता है नॉर्थ ईस्ट ईरान को, ठीक है, 1219 में, ठीक है, और ट्रांसोजियाना को जो इन्वेड जाओ करता है, इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना है। और दिल्ली सल्तनत भी जाओ कुछ ना सम, कुछ समय बाद जाओ उसको फेस करती है, ठीक है। तो याद रखना है अलाउद्दीन खिलजी के समय पे, अलाउद्दीन खिलजी के समय पे दिल्ली सल्तनत पे जाओ आपका आक्रमण होता है मंगोल्स का। करीब करीब आपको याद रखना है बारह सौ अठानवे से बारह सौ तेरह सौ अठानवे से तेरह सौ निन्यानवे के आसपास जो तैमूर लंग आपको देखने को मिलता है, ठीक है, तैमूर लंग। तो इनके समय पे ज़्यादातर आपको देखने को मिलता है ये तैमूर लंग का बाहर आता था, आपको याद रखना है, ठीक है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, इसको आपने याद रखना है। अब यहाँ पे याद रखेंगे अलाउद्दीन खिलजी के बारे में थोड़ा सा, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में सिंपल सी बात है। देखो दिल्ली को अटैक किया गया था इसके समय पे बारह सौ निन्यानवे से तेरह सौ तेरह सौ के आसपास, ठीक है। Delhi was attacked twice in इसी समय पे जो आपका दिल्ली को अटैक किया गया था, और इन डिफेंसिव मेजर जो अलाउद्दीन खिलजी के पास जो लार्ज थे, यानी कि स्टैंडिंग आर्मी जो इनके पास जो लार्ज थी। ये बोल सकता हूँ कि इनका जो आक्रमण जो बारह सौ निन्यानवे से तेरह सौ के आसपास देखने को मिलता है, ठीक है। अलाउद्दीन जो आपका काफी बड़े बड़े जो गैरिसन है उनको कंस्ट्रक्ट करवाता है, कहाँ पर? श्री नामक जगह पर, ठीक है, श्री नामक जगह पर। और सोल्जर्स को फेड करने के लिए जब वहाँ पे आपको याद रखना है वो टैक्सेस को कलेक्ट करता है, ठीक है, टैक्सेस को जाओ कलेक्ट करवाता है, ठीक है। और पीजेंट से वो 50% जाओ टैक्स लेता है एज अ क्रॉप के रूप में, कि जितना वो कमा रहे हैं उसका 50% जाओ आपको देना पड़ेगा, फेड देना, फेड करना पड़ेगा, ठीक है, देना पड़ेगा ताकि आर्मी को खिलाया जा सके। और जो आर्मी थी उनको जब पेड किया जाता है, यानी कि उनको जो सैलरी दी जाती थी, पैसे कैश के रूप में जो सैलरी दी जाती थी। अब याद रखिए, मान लो सैलरी कम हुई और आपका जो खाने पीने का सामान जो ज़्यादा महंगा रहा है, तो यहाँ पे याद रखो सोल्जर्स के लिए जो ये बोला गया था कि आप लोग जाओ अपनी सैलरी के अनुसार ही जाओ जो सामान लेंगे, या फिर ये बोला गया था दुकानदारों को कि आप लोग जाओ जितना भी सामान है वो कम दाम पे देंगे इन सोल्जर्स को, ठीक है, ये बोला गया था। अलाउद्दीन खिलजी के समय पे जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स थे वो काफ़ी अच्छे थे। इनके समय जो एडमिनिस्ट्रेशन जो अच्छा था, काफ़ी अच्छा था। इन्होंने काफ़ी जो आगे काफ़ी जो मंडियाँ बनाई, ठीक है, उनका एडमिनिस्ट्रेशन रूल अच्छे से किया, ठीक है, इरिगेशन सिस्टम अच्छे से किया, ठीक है। वैसे तो तुगलक के समय पे जो इरिगेशन सिस्टम अच्छा हुआ था, तो याद रखना है मार्केट में जो गुड्स की सप्लाई थी वो उससे एडमिनिस्ट्रेशन से जो अच्छी हो गई थी, इसको याद रखना है। उसी तरह से तुगलक का जो अटैक होता है, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक जो रेन करता है काफ़ी सारा जगह, जो मंगोल आर्मी थी वो उसको जो आ, वो डिफीटेड करती है, मंगोल आर्मी वाज डिफीटेड, ठीक है, मंगोल आर्मी जो डिफीट कर, कर, की जाती है मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा, ठीक है। और मोहम्मद बिन तुगलक जो आपका अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर जाओ काफ़ी जाओ कॉन्फिडेंट था, ठीक है, आर्मी की स्ट्रेंथ के ऊपर जाओ कॉन्फिडेंट था काफ़ी, और ये सोच रहा था कि वो ट्रांसोक्सियाना के ऊपर जाओ अटैक करे, ट्रांसोक्सियाना के ऊपर जाओ अटैक करे, ठीक है। और उसने जो अपने दिल्ली सुल्तानत के आसपास जाओ कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट किए थे, जैसे कि आपका जाओ गैरिसन जाओ बनाना, ठीक है, आ, ये आपको याद रखना है, गैरिसन बनाए थे उसने, दौलताबाद जय नामक जय जगह बनाई थी उसने, ठीक है, ठीक है। और आर्मी को फेड करने के लिए जाओ कलेक्ट करता था टैक्सेस को, और आर्मी को जब पेड करता था, ठीक है। टोकन करेंसी उसने चलाई थी, टोकन करेंसी, लेकिन टोकन करेंसी जो हर एक घर में बनने लगी थी, तो इस वजह से जो आपकी टोकन करेंसी जब फेल हो गई थी उस समय की, ठीक है, चीप करेंसी इसको बोलते हैं। और एडमिनिस्ट्रेशन जो था आपका उसके समय पे जो काफी अच्छा देखने को मिल रहा था, एडमिनिस्ट्रेशन जो था काफी अच्छा देखने को मिल रहा था। तो मोहम्मद बिन तुगलक का जो फेलर था वो सबसे बड़ा यही था कि उसकी जो टोकन करेंसी जो उसको फेल कर गई, ठीक है, याद रखना है। और मंगोल टेरिटरी जो उसको कैप्चर करने का जो उसका आइडिया था वो भी फेल कर गया था। वो क्यों फेल कर गया था? इसलिए फेल कर, कर गया था क्योंकि आर्मीज जब इधर उधर जा रही थी, ट्रांसोक्सियाना को जो आपका कैप्चर करने जा रही थी, तो आर्मी में से जो सोल्जर्स थे वो मरने स्टार्ट हो गए थे किसी ना किसी प्रॉब्लम्स की वजह से, ठीक है, या पैदल चलने की वजह से या सांस की प्रॉब्लम की वजह से, तो आर्मी के सोल्जर्स जो है वो मरने स्टार्ट हो गए थे। तो आर्मी जो है थोड़ी सी वीक पड़ गई थी, तो उसने जो सोचा कि नहीं अब मेरा मंगोल टेरिटरी के ऊपर जो आपका जो कैप्चर करना चाहिए ये सही नहीं रहेगा, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखो तुगलक के बाद आपका जो यहाँ पे देखने को मिलता है सैयद वंश एंड लोधी वंश, ठीक है। और ये आपका दिल्ली और आगरा से रूल करते थे 1526 तक आपका जो ये रूल करे सैयद और लोधी वंश। इब्राहिम लोधी आपका जो लास्ट लोधी वंश का शासक था, और इब्राहिम लोधी का जो बाबर के साथ युद्ध हुआ था 1526 में, याद रखो 1526 में जो पहला फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुई थी, और आ, बाबर के साथ युद्ध हुआ था जिसमें बाबर जीत गया था और इब्राहिम लोधी जो है मार मारा गया था, ठीक है, याद रखना है। तो जौनपुर, बंगाल, मालवा, गुजरात, राजस्थान और एंटायर साउथ इंडिया जाओ इंडिपेंडेंट रूलर्स के थ्रू जो वर्क कर रहे थे, ठीक है।
अफगान रूलर्स थे, कुछ आपके यहाँ पर राजपूत रूलर्स थे। आप याद रखो 1540 के आसपास से 1545 के आसपास जाओ शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी, इस सूरी वंश का जो शासक था आ, उसका जो शासन रहता है। और ये वही शासक है जो ग्रैंड ट्रंक जो रोड है वो कंस्ट्रक्ट कराता है, ग्रैंड ट्रंक जो रोड है वो कंस्ट्रक्ट जो करवाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो शेर शाह सूरी जो आपका मुगल एम्परर हुमायूं को हराता है, मुगल एम्परर हुमायूं को हराता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब याद रखो कि 1526 से लेकर 1530 तक तो आपका जो बाबर का शासक था, शासन था। याद रखो 1530 से लेकर 1540 तक और 1555 से लेकर 1556 तक आपका हुमायूं तक जो हुमायूं का जो शासन रहा है, ठीक है। उसके बाद याद रखो 1556 से आपका 1607 के आसपास तक या 1605 के आसपास तक आपका अकबर का शासन रहा। किसका? अकबर का शासन रहा, ये आपको याद रखना है। 1605 से 1627 तक आपका जो है यहाँ पे याद रखो कि आपका जहांगीर का शासन रहा। और उसके बाद जाओ 1627 से लेकर आपका आ, आगे 1656 तक पता नहीं शायद में भी आपका आपका शाहजहां का शासक शासन रहा। और 1656 के आसपास या सोलह सौ सत्तावन से आपका 1707 तक औरंगजेब का शासन रहा। ये आप याद रख सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, ठीक है। तो सूरी वंश का जो संस्थापक कौन था? एक तरह से शेरशाह सूरी था, जिसने जो सूर डायनेस्टी की जो एडमिनिस्ट्रेशन रखी थी। शेरशाह सूरी जो आपका एक तरह से ग्रेट मुगल एम्परर जो था अकबर, उसके एडमिनिस्ट्रेशन जो एक याद रखो अकबर ने शेरशाह सूरी का जो एडमिनिस्ट्रेशन जो आपका मॉडल के रूप में जो अपनाया था, याद रखना है, मॉडल के रूप में जो अपना अपनाया था उसने, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो आज के बस वीडियो में इतना ही है, कल फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। कोई भी क्वेश्चन हो आपको जाओ अगर नहीं समझ आ रहा है तो आप बता सकते हैं। तो ये नागाभट्टा, ये यूपीएससी का क्वेश्चन था, नागाभट्टा किस जो आ, आपका डायनेस्टी का शासक था, ये आपको बताना है। तो नागाभट्टा जाओ आपका ऑप्शन देता हूं मैं आपको कि कौन कौन सी है ऑप्शन में। चालुक्य है, ठीक है, आपका राष्ट्रकूटा है, ठीक है, इन दोनों में से बताना आपको कि कौन से।
कौन सा जो आपका डायनेस्टी का ये राजा रहा है? चालुक्य और आपका राष्ट्रकूटा, ठीक है। नागाभट्टा द्वितीय, एक और याद रखना गुर्जरा प्रतिहारा, गुर्जरा प्रतिहारा, ये भी आपको याद रखना है। तो ये जो है आपका गुर्जरा प्रतिहारा का जो आपका डायनेस्टी का जो है शासक रहा है, इसको याद रखना है, ठीक है, याद रखना है। तो सो धन्यवाद आज के लिए लेक्चर के लिए। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो। टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज के वीडियो बस इतना ही है, कल फिर मिलता है एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।